हेलो फ्रेंड्स, मैं Sushma Kuhad, welcome to my channel. Friends, आज से मैं आपको इस चैनल पर जेंट्स sweater को बिल्कुल स्टेप बाय स्टेप सिखाना शुरू करूँगी। आज इसका ये पार्ट नंबर एक है। आज की इस वीडियो में मैं आपको ऊन और हेल्थ के अनुसार फंदे लेना, बॉर्डर के बाद ये जो डिजाइन इसमें बनाया गया है इस डिजाइन को बनाना सिखाऊँगी। तो चलिए फ्रेंड्स, आज की वीडियो शुरू करते हैं। तो ये देखिए फ्रेंड्स, इस sweater को बनाने के लिए मैंने ये तीन प्लाई वाली ऊन ली है। तीन प्लाई वाली ऊन में इस तरह से तीन तार अलग-अलग होते हैं। अगर आप भी इसी तरह से तीन प्लाई वाली ऊन से ये जेंट्स sweater बनाना चाहती हैं तो बॉर्डर के लिए आप इसमें 10 नंबर की सिलाई ले लीजिए और बॉर्डर के बाद आप इसमें 9 नंबर की सिलाई यूज कीजिए। और अगर आपकी ऊन इस तरह से नॉर्मल वाली है जो बिल्कुल इस तरह से ट्विस्ट की हुई होती है, इस ऊन के लिए बॉर्डर में आप 11 नंबर की सिलाई ले लीजिए और बॉर्डर के बाद आप इसमें 10 नंबर की सिलाई यूज कीजिए। ये जो जेंट्स sweater मैं बना रही हूँ ये एल और एक्सएल दोनों को आराम से आ जाएगा। अब तीन प्लाई वाली ऊन से इस sweater को बनाने के लिए यहाँ पर मैंने 95 यानी पचानवे फंदे लिए हैं। अगर आप भी इसी तरह की ऊन से बना रही हैं तो आप बॉर्डर में पचानवे फंदे डाल लीजिए और अगर इस तरह की नॉर्मल वाली ऊन से बना रही हैं तो बॉर्डर में आप इसमें 100 फंदे डाल लीजिएगा। फंदे इसमें मैंने डिजाइनर लिए हुए हैं, आप इसमें डिजाइनर या नॉर्मल किसी भी तरह के फंदे डाल सकती हैं। फंदे डालने के बाद एक सिलाई सीधी साइड से और एक सिलाई उल्टी साइड से इसमें आप पहले उल्टी उल्टी बना लीजिए। उसके बाद एक फंदा उल्टा, एक सीधा, एक उल्टा और एक सीधा बनाते हुए इस बॉर्डर को बनाना है। ये बॉर्डर दोनों तरफ से एक जैसा होता है क्योंकि जो फंदा सीधी साइड पर उल्टा बनेगा वो यहाँ सीधा हो जाएगा, जो यहाँ सीधा बनेगा वो यहाँ उल्टा हो जाएगा। इस तरह से एक उल्टा एक सीधा करते हुए इस बॉर्डर की जो लेंथ है वो आप तीन इंच तक बना लीजिए। तीन इंच बॉर्डर बनाने के बाद अब ये जो डिजाइन इसमें बनाया गया है ये डिजाइन सीधी साइड से शुरू होता है, तो जो हम फंदे बढ़ाएँगे वो हम उल्टी साइड से बढ़ा लेंगे। पचानवे फंदे इसके बॉर्डर में मैंने लिए हैं और ऊपर इसमें मैंने पंद्रह फंदे बढ़ा दिए हैं। तो पंद्रह फंदे बढ़ाने से मेरे पास यहाँ पर टोटल 110 फंदे हो गए हैं। 110 फंदे में ये डिजाइन इस तरह से एडजस्ट हो जाता है। और अगर आपकी ऊन ये वाली है तो 100 फंदे से आप बॉर्डर बनाइए, बॉर्डर के बाद आप इसमें 16 फंदे बढ़ा दीजिएगा। 116 फंदे आपके टोटल हो जाएँगे। 116 फंदे में आपका ये डिजाइन इसी तरह से एडजस्ट हो जाएगा।
इस डिजाइन को बनाने के लिए फंदे हमें दो तरह से काउंट करने होते हैं। एक तरह से तो देखिए इसमें 12 के मल्टीपल होते हैं और दूसरी तरह से अगर हम छः के मल्टीपल भी करेंगे तो भी ये डिजाइन आसानी से एडजस्ट हो जाएगा। अब 12 के मल्टीपल देखिए, आप इसमें 12 फंदे गिन लीजिए, फिर से 12, फिर से 12, फिर से 12, इस तरह से करते हुए लास्ट में आपके जो है दो फंदे होने चाहिए। और अगर आप छः छः फंदे का हिसाब लगाएंगे तो आपने ऐसे ही करना है, छः फंदे गिन लीजिए, फिर से छः, फिर से छः, फिर से छः, फिर से छः। जब बार बार छः छः फंदे गिनेंगे तो लास्ट में आपके दो ही फंदे होने चाहिए। दोनों तरह से आप फंदे मल्टीपल करके देख सकती हैं, दोनों तरह से ये डिजाइन एडजस्ट हो जाएगा। तो चलिए अब इस डिजाइन को बना लेते हैं। जैसे मैंने यहाँ से डिजाइन को बनाना शुरू किया हुआ है, सेम मैं आपको यहाँ पर 26 फंदों में इस डिजाइन को बनाना सिखाऊंगी। अगर 12 के मल्टीपल करते हैं तो 12 दूनी 24 और दो फंदे एक्स्ट्रा होते हैं। अगर 6 के मल्टीपल करके देखेंगे तो 6 चौक 24 और उसमें दो फंदे एक्स्ट्रा। दोनों ही तरह से ये डिजाइन एडजस्ट हो जाएगा। 110 फंदे में भी इसी तरह से होगा और 116 फंदे में भी ये डिजाइन इसी तरह से एडजस्ट हो जाएगा। अब यहाँ पर डिजाइन की पहली सिलाई है और सीधी साइड है, तो बॉर्डर के बाद उल्टी साइड से फंदे बढ़ा लीजिए और फिर सीधी साइड से सेम जैसे मैं यहाँ पर डिजाइन को बना रही हूँ ऐसे ही आप यहाँ से बुनना शुरू कीजिए, बिल्कुल सेम आपका एडजस्ट हो जाएगा। तो देखिए पहला फंदा इसका स्टिच है, इसे उतारिए या उल्टा बनाइए, ये आपकी अपनी मर्जी है। अब यहाँ से हम डिजाइन को शुरू करेंगे। स्टिच के बाद छह फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार, पाँच और ये छः। धागे को पीछे करेंगे और छह फंदे सीधे बनाएंगे, एक, दो, तीन, चार, पाँच और ये छः। स्टिच के बाद हमने छह फंदे उल्टे और छह फंदे सीधे बनाए। बस अब इसी को बार बार रिपीट करते जाना है। वैसे तो ये डिजाइन चार ही सिलाइयों का है, लेकिन इस डिजाइन की मैं आपको बारह सिलाइयाँ बुनकर दिखाऊंगी। बारह सिलाइयों में आगे इस डिजाइन को रिपीट करने में आपको कोई दिक्कत नहीं आएगी। तो पहली सिलाई में आप ऐसे ही बनाते जाइए, छह फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार, पाँच और ये छः। फिर धागे को पीछे करेंगे और छह फंदे सीधे, एक, दो, तीन, चार, पाँच और ये छः। लास्ट में एक फंदा बचेगा, इसे आप उल्टा ही बना दीजिए। और अगर यहाँ पर देखिए छह सीधे बनाने के बाद फिर हम छह फंदे अगर और बचते हैं तो उनको उल्टा बुन लेंगे, उसके बाद भी स्टिच को हम उल्टा ही बनाएँगे। इसी तरह से छह उल्टे छह सीधे, छह उल्टे छह सीधे ऐसे करते हुए सिलाई को कंप्लीट कीजिए। दूसरी सिलाई उल्टी साइड पर, इस डिजाइन में उल्टी साइड की सारी सिलाइयाँ बिल्कुल उल्टी उल्टी बुननी है, तो मैं इस सिलाई को उल्टा बुनते हुए कंप्लीट कर देती हूँ। तो ये देखिए फ्रेंड्स, दो सिलाइयाँ डिजाइन की कंप्लीट हो गई। अब आज ये इसकी तीसरी सिलाई और सीधी साइड पर। तीसरी सिलाई को ध्यान से देखिए, पहले फंदे को उतारिए या उल्टा बनाइए। अब ये जो छह फंदे उल्टे हैं इसमें से हम तीन को उल्टा बुनेंगे। देखिए एक, दो और ये तीन। धागे को अब पीछे लेकर जाएँगे, इन तीन उल्टे फंदों को छोड़ देंगे। ये जो सीधा फंदा है इसको हम आगे से सिलाई पर ऐसे लेंगे, इन तीन को उतारेंगे और बैक साइड की सिलाई पर ऐसे डाल देंगे। इस एक फंदे को अब हम पलट के इसके आगे कर देंगे। और देखिए अब हमें छह फंदे सीधे बनाने हैं। एक तो हमारा ये हो गया, तीन ये जो उल्टे फंदे हमने यहाँ से यहाँ पर किए हैं और दो इसके आगे से। तो देखिए ध्यान से बुनिए क्योंकि ये टाइट हो जाते हैं। एक, दो, तीन, चार, पाँच और ये छः। धागे को अपनी तरफ करेंगे। अब हमें छह फंदे उल्टे बनाने हैं। तीन फंदे जो सीधे वाले हैं इनको हम उल्टा बुनेंगे। एक, दो, तीन और तीन इसमें से लेंगे। चार, पाँच और ये छह। अब फिर से हमें इसी डिजाइन को रिपीट करना है। देखिएगा धागे को पीछे करेंगे, ये जो तीन फंदे उल्टे हैं इनको छोड़ के ये जो चौथा फंदा सीधा है इसको हम आगे से सिलाई पर ऐसे लेंगे, इन तीन को उतारेंगे और बैक साइड की सिलाई पर हम ऐसे डाल देंगे। इस फंदे को लेंगे और इन तीन के आगे पलट कर डाल देंगे। और अब हमें छह फंदे सीधे बनाने हैं। देखिए एक, दो, तीन, चार, पाँच और ये छह। आपके जितने भी फंदे हों ऐसे ही इस डिजाइन को बनाते जाइए। अब लास्ट में देखिए ये हमारे चार फंदे, तीन सीधे दिख रहे, एक उल्टा है। तो अब हम धागे को अपनी तरफ करेंगे क्योंकि हमारे ये छह फंदे यहाँ सीधे हो चुके हैं, तो इनको अब हम उल्टा बुन देंगे। एक, दो, तीन और ये स्टिच हमारा चार। ये डिजाइन अब हमारा इस तरह से तिरछा तिरछा जाएगा, जैसे ये इस तरह से इसके लहरिए जा रहे हैं। चौथी सिलाई है और उल्टी साइड है, इसे आप उल्टा बुनते हुए कंप्लीट कर दीजिए। तो ये देखिए चार सिलाइयाँ इस डिजाइन की कंप्लीट हो गई हैं। अब हमें फिर से इन्हीं चार सिलाइयों को रिपीट करना है। डिजाइन हमारा इस तरह से जाएगा। तो पांचवी सिलाई पर आपको जो फंदे जैसे दिखेंगे वैसे ही बुनते जाना है। यहाँ पर देखिए पहला फंदा स्टिच है, उसके बाद ये तीन फंदे उल्टे हैं, एक, दो और ये तीन। अब धागे को पीछे करेंगे, छह फंदे सीधे, एक, दो, तीन, चार, पाँच और ये छह। फिर धागा अपनी तरफ करेंगे और छह फंदे उल्टे बनाएंगे, यानी जो फंदे आपको जहां पर जैसे दिखाई दे वैसे ही बुनते हुए पांचवी सिलाई को कंप्लीट कीजिए। फिर छठी सिलाई उल्टी साइड से इसकी पूरी उल्टी उल्टी बनेगी। तो ये देखिए छह सिलाई हमारी कंप्लीट हो गई है। अब इसकी सातवीं सिलाई है और सीधी साइड है। सातवीं सिलाई पर हमें फिर से ये फंदे ट्विस्ट करने हैं। तो ध्यान से देखिए, पहला फंदा एस टी छह से उतारिए या उल्टा बनाइए। धागे को अब हम पीछे करेंगे। ये जो तीन फंदे उल्टे हैं इनको छोड़ देंगे और ये जो सीधा फंदा है चौथे नंबर पे, इसको सिलाई में हम ऐसे ले लेंगे। इन तीन फंदों को उतारेंगे और बैक साइड की सिलाई पर ऐसे हम पहले डाल देंगे। अब इस फंदे को हम यहाँ से उठाएंगे और इसके आगे पलट के डाल देंगे। इसे पलट के ही डालना है ताकि ये जो इसकी बेल बनती जा रही है इस तरीके से ये बिल्कुल ऐसे सीधा फंदा दिखे। अब हम छह फंदे सीधे बनाएंगे। देखिए एक, दो, तीन और ये चार। इन फंदों को आप गिन के बनाइए क्योंकि ये टाइट हो जाते हैं। और ये देखिए पाँच, छः। अब इस तरह से ये छह फंदे हमारे यहाँ पर सीधे हो गए हैं। तो धागा अपनी तरफ करेंगे और छह ही फंदे उल्टे बनाएंगे। तीन ये जो सीधे दिख रहे हैं, तीन ये वाले उल्टे। तो धागा अपनी तरफ, एक, दो, तीन, चार, पाँच और ये छः। फिर से धागे को पीछे करेंगे। ये जो तीन फंदे उल्टे हैं, इनको छोड़ देंगे। ये चौथे नंबर पे जो सीधा फंदा है, आगे की साइड से इसको सिलाई पर ऐसे लेंगे, इन तीन को उतारेंगे और बैक साइड से ऐसे सिलाई पर ले आएँगे। इस फंदे को यहाँ से लेंगे और ऐसे सीधा हमने रखना है और यहाँ डाल देना है। अब हम छह फंदे सीधे बनाएँगे। देखिए, एक, दो, तीन, चार, पाँच और ये छह। अब देखिएगा, ये जो तीन सीधे वाले हैं इनको हम उल्टा बुनेंगे और तीन हमारे यहाँ पर उल्टे हैं तो टोटल छह फंदे आ जाएँगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच और ये छह। अब ये जो एस स्टिच है इसे भी हम उल्टा ही बना देंगे। अब आ जाइएगा इसकी उल्टी सिलाई पर और आठवीं सिलाई पर। इसे आप उल्टा बुनते हुए कंप्लीट कर दीजिए। तो ये देखिए फ्रेंड्स, आठ सिलाइयाँ डिजाइन की कंप्लीट हो गई हैं। अब ये वाली हमारी जो यहाँ से ये लहरिए वाली बेल चली थी यहाँ पर ख़त्म हो गई है। ये वाली यहाँ से चलते चलते ऐसे यहाँ पर जाकर ख़त्म हो जाएगी। अब नौवीं सिलाई पर यहाँ से हमारी तीसरी इसी तरह की लहरिए वाली बेल शुरू हो जाएगी। तो नौवीं सिलाई को एक बार आप ध्यान से देखिए कि कैसे बुनेंगे। पहला फंदा इसका एस टी छह उतारिए या उल्टा बनाइए। धागे को हम पीछे करेंगे। पहले तो हमें जो फंदे जैसे दिख रहे हैं नौवीं सिलाई पर उनको ऐसे ही बुनते जाना है। यहाँ पर छह फंदे ये सीधे हैं तो इनको हम सीधा बुनेंगे। फिर छह फंदे हमारे उल्टे हैं तो उनको हम उल्टा बुनेंगे। दसवीं सिलाई जो हमारी उल्टी साइड से आएगी उसको हम पूरा उल्टा उल्टा बुनेंगे, क्योंकि हमें दो सिलाई ऐसे ही बुननी होती हैं, छह फंदे सीधे, छह उल्टे, छह सीधे, और फिर उसके बाद हमें फंदे ट्विस्ट करने होते हैं। तो इस नौवीं सिलाई पर आपको जो फंदे जहां पर जैसे नजर आ रहे हैं वैसे बुनते हुए कंप्लीट कीजिए। दसवीं सिलाई को उल्टा बुनकर कंप्लीट कर लीजिए। तो ये देखिए अब हमारी ये ग्यारहवीं सिलाई आ गई है। ग्यारहवीं सिलाई पर हम इसमें फंदे ट्विस्ट करेंगे। तो देखिए पहले फंदे को तो आप उतारिए या उल्टा बनाइए। अब हम धागे को पीछे लेकर जाएंगे। ये वाली हमारी लहरिए वाली बेल यहाँ पर ख़त्म हो चुकी है। अब ये वाली ऐसी तिरछी जाएगी। तो ये जो हमारे छह फंदे यहाँ पर सीधे दिख रहे हैं इसमें से हम तीन सीधे बनाएंगे, एक, दो और ये तीन। अब धागे को अपनी तरफ करेंगे। ये जो तीन सीधे हैं यहाँ से तीन उल्टे वाले लेंगे तो छह फंदे हमारे यहाँ उल्टे आ जाएंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच और ये छः। अब धागे को पीछे करेंगे। देखिए ये जो तीन फंदे उल्टे हैं इनको छोड़ देंगे। ये चौथा फंदा जो सीधे वाला है इसको ऐसे लेंगे, इन तीन को उतारेंगे और बैक साइड की सिलाई पर हम इनको ऐसे डाल देंगे। अब ये जो फंदा है इसको यहाँ से लेंगे और ऐसे पलट के इनके आगे डाल देंगे और छह फंदे हम सीधे बनाएँगे। अब एक, दो, तीन, चार, पाँच और ये छः। अब देखिए हमें फिर से छह फंदे उल्टे बनाने हैं, तीन ये वाले और तीन यहाँ से। धागा अपनी तरफ करेंगे, एक, दो, तीन, चार, पाँच और ये छः। अब हम धागे को पीछे करेंगे। देखिए जब हमारे इस तरह से तीन लास्ट में उल्टे होते हैं एस से छोड़ के, तो इनको हम सीधा बुनेंगे। एक, दो, तीन, धागा अपनी तरफ लेकर आएंगे और एक फंदा ये उल्टा। उल्टी साइड से पूरी सिलाई को आप उल्टा बुनते हुए कंप्लीट कर दीजिए। तो ये देखिए बारह सिलाई तक ये डिजाइन कंप्लीट हो गया। वैसे डिजाइन सिर्फ चार ही सिलाइयों का है, सिर्फ ये जो हम फंदे ट्विस्ट कर रहे हैं इसकी जगह थोड़ी थोड़ी सी चेंज होती चली जाती है और चार चार सिलाइयों को बार बार रिपीट करना है। अब जैसे आपकी यहाँ से तेरहवीं सिलाई आएगी, जो फंदे जहाँ पर जैसे दिख रहे हैं वैसे बनाइए। चौदहवीं सिलाई उल्टी साइड से पूरी उल्टी आएगी। पंद्रहवीं सिलाई पर देखिए ये वाले तीन फंदे भी आपके उल्टे हो जाएंगे, तीन यहाँ से, तो टोटल छह फंदे यहाँ उल्टे आ गए। ये वाला फंदा इन तीन के आगे चला जाएगा, फिर आपके छह सीधे हो जाएंगे, फिर आपके छह उल्टे आ जाएंगे और फिर यहाँ पर ये वाले तीन फंदे उल्टे छोड़कर यहाँ से जो सीधा फंदा इसको उठाएंगे और इन तीन के आगे कर देंगे, तो यहाँ पर आपके फिर छह फंदे सीधे आएंगे। बस ऐसे ही यहाँ पर आपका ये लहरिया खत्म होता चला जाएगा और यहाँ से आपका शुरू होता चला जाएगा। डिजाइन सिर्फ चार ही सिलाइयों का है, बस इन्हीं को आपको ध्यान में रखना है कि इसको हमें ट्विस्ट करना है। तो इन्हीं सिलाइयों को बार बार रिपीट कीजिए और इस डिजाइन को आप इस तरीके से बनाते चले जाइए। अब हमें इसकी लेंथ कितनी बनानी है मैं आपको ये बता देती हूँ। मैंने इस स्वेटर की जो यहाँ बॉर्डर से लेकर आर्म होल की कटिंग तक जो लेंथ बनाई है वो 18 इंच बनाई है। वैसे ये जो लेंथ हम बनाते हैं ये हाइट के अनुसार बनाते हैं। जो हम फंदे लेते हैं वो हम हेल्थ के अनुसार लेते हैं कि किसकी हेल्थ कितनी है।
क्योंकि हाइट जो है किसी की कम होती है, किसी की ज़्यादा होती है। लेकिन कई बार क्या होता है कि हेल्थ जो है हमारी ज़्यादा होती है, लेकिन हाइट कम होती है। तो इस वजह से हमें जो लेंथ का होता है वो नाप अपना रखना होगा। मैं जिसके लिए बना रही हूँ उनकी हाइट जो है ज़्यादा है, इसलिए मैंने इसकी जो लेंथ बनाई है वो बॉर्डर से लेकर आर्म होल तक 18 इंच बनाई है। तो मैं आपको इसे नाप कर भी दिखा देती हूँ। ये देखिएगा, यहाँ से लेकर और यहाँ तक ये पूरा 18 इंच है। आप जब इसका नाप रखेंगे तो आर्म होल के नीचे इंची टेप को रख लीजिए। उसके बाद नीचे तक जितनी लेंथ बनानी हो इंची टेप से नाप लीजिएगा। जब आप अपने इस पार्ट को नाप कर देखेंगी तो आपने देखिए कैसे करना है। बिल्कुल इसको ऐसे करके सीधा बिछा लेना है। दो सिलाइयों में आपने आधे आधे करके फंदे रख लेने हैं। अगर हम अपने फंदों को एक ही सिलाई में करके नाप कर देखेंगे तो वो आपको ज़्यादा लंबा दिखाई देगा, लेकिन जब उसकी हम सिलाई करेंगे तो ये प्रोजेक्ट हमारा छोटा पड़ जाएगा। इसलिए आपने दो सिलाइयों में फंदे कर लेने हैं और फंदों को दो सिलाइयों में लेने के बाद अपने पार्ट को बिल्कुल ऐसे सीधा करके बिछा लेना है और फिर इंची टेप से जो आपने नाप बनाना है आर्म होल के नीचे इंची टेप रख लीजिए और फिर नीचे तक जितनी लेंथ बनती हो उतनी लेंथ आप इस पार्ट की बना लीजिए। ये इसका फ्रंट वाला पार्ट है और ये देखिए ये इसका बैक पार्ट है। बैक पार्ट मैंने इसका बिल्कुल प्लेन बनाया है। आप चाहो तो इसमें कोई भी नॉर्मल सा डिजाइन डाल सकती हैं, लेकिन जेंट्स sweater को जब मैं बुनती हूँ तो हमेशा ही बैक पार्ट बिल्कुल प्लेन बुनती हूँ, सीधी उल्टी सिलाइयों से, और फ्रंट वाले पार्ट में मैं डिजाइन बनाती हूँ। तो यहाँ पर आपकी अपनी चॉइस होगी। तो आप इसी तरह से इस डिजाइन को बुनते हुए आर्म होल तक की इसकी लेंथ बना लीजिए। आज की इस वीडियो में इतना ही। इसकी नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको इसकी आर्म होल की कटिंग और गले की घटाई करना बताऊंगी। अगर आपको आज की ये वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ आप इस वीडियो को लाइक कीजिए, अपने सभी फ्रेंड्स ग्रुप में इसे शेयर कीजिए। चैनल पर नए हैं, सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कीजिए ताकि आने वाले सारे वीडियोज के नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सकें और आप मेरे चैनल के सारे वीडियो सबसे पहले देख सकें। Thank you.